Hello dear student, multimedia and animation के इस लेक्चर नोट्स में आपका स्वागत है। आपको पता होगा कि आपका जो पूरा सिलेबस है हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। जितना हमने पहले क्लासेस में पढ़ाया था उसके बाद जितने बचे हुए सिलेबस थे हमने आपको उसका नोट और नोट्स और वीडियो हमने आपको प्रोवाइड कर दिया है। अब आप लोगों को मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज दे रहा हूँ जिसे आपको एग्जाम के लिए तैयार करना है, प्रिपेयर, प्रिपेयर करना है, ठीक है। ये जो आपको क्वेश्चन हम प्रोवाइड कर रहे हैं ये पर यूनिट से, यानी कि पर यूनिट से कितने क्वेश्चन या किसी भी चैप्टर से कितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछे आते हैं या कि, कितने कितने क्वेश्चन किस चैप्टर में इंपॉर्टेंट हैं, ये हम इस वीडियो सीरीज में आपको या वीडियो में क्वेश्चन सीरीज आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो आपका काम क्या है कि आपका काम है कि इन क्वेश्चन को तैयार करना, ठीक है। आपको हम पूरी उम्मीद के साथ कह रहे हैं कि जितना भी क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं 95% अगर आप इसमें से पढ़ेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम एग्जाम में नहीं होगी, क्योंकि आपके पूरे होल सिलेबस से ये क्वेश्चन है और बहुत ही एक तरीके से कह सकते हैं हाईलाइटेड क्वेश्चन है जो कई बार या हर बार ये क्वेश्चन पूछे आते हैं। तो हम आइए चैप्टर वाइज आपको रूबरू कराते हैं कि कौन, कौन से क्वेश्चन ज़्यादा एग्जाम में हर एक चैप्टर से पूछे आते हैं। तो हम सबसे पहले यूनिट फर्स्ट में स्टार्ट करते हैं कि यूनिट फर्स्ट में कौन-कौन से चैप्टर, कौन-कौन से क्वेश्चन आप, आपके पूछे आते हैं। तो आपका जो पहला यूनिट है, सॉरी, पहला आपका जो पहला यूनिट है इंट्रोडक्शन टू multimedia सिस्टम। तो इसमें क्या होता है, पहले चैप्टर में कौन-कौन सा क्वेश्चन आता है कि क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें कि multimedia क्या है, multimedia के इवैल्यूएशन पर प्रकाश डालिए। मैंने आपको इसके बारे में बताया कि multimedia के बारे में आपको लिखना है, इसके इवैल्यूएशन पर प्रकाश, ठीक है, इसके इवैल्यूएशन के बारे में बताया है, उसको आपको लिखना है। और साथ ही साथ इसमें पूछा जा सकता है कि multimedia हेतु प्रयुक्त हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर का वर्णन कीजिए। मतलब कि multimedia में प्रयोग किए जाने वाले हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर के बारे में एक्सप्लेन करिए, ठीक है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में हमने आपको बताया हुआ है, इसमें कौन-कौन से हार्डवेयर यूज होते हैं, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर, तो इसके बारे में हमने आपको नोट्स भी प्रोवाइड किया हो, तो आप इसको एग्जाम में बाकायदा लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका है कि multimedia के एलिमेंट व एप्लीकेशन की व्या-, व्याख्या कीजिए, साथ ही साथ एडवांटेज और डिसएडवांटेज को भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो multimedia एलिमेंट मीन्स कि multimedia एलिमेंट मीन्स आपका ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट, ग्राफिक, ठीक है, आपके इमेजेस, ठीक है। तो ये क्या है, इसके एलिमेंट हैं, तो आपके इसके बारे में लिखना होगा। साथ ही साथ एप्लीकेशंस मीन्स होता है कि अनुप्रयोग, यानी कि multimedia का अनुप्रयोग कहाँ होता है, ठीक है, तो इसके बारे में भी आपको आपसे पूछा जा सकता है। और एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है multimedia के, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हम देखिए जितने भी क्वेश्चन, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, समथिंग कुछ आपके यही बीस इक्कीस क्वेश्चन होंगे, इतने ही क्वेश्चन आपको पढ़ने, ज़्यादा क्वेश्चन आप में इधर उधर उलझना नहीं है, इतने ही क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं, ठीक है। उसके बाद है कि निम्नलिखित क्या कुछ क्वेश्चन आते हैं इसमें एज एक्सप्लेन करने के लिए कि multimedia कैप्चरिंग डिवाइसेस क्या होती हैं। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, multimedia कैप्चरिंग कैप्चरिंग डिवाइस क्या होती है, फिर multimedia कैप्चरिंग डिवाइस में कौन कौन सी डिवाइस होती हैं उनको एक्सप्लेन करना होगा एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद आपका multimedia communication device means multimedia में कम्युनिकेशन डिवाइसेस क्या होती हैं पहले उसको लिखेंगे, फिर multimedia में कम्युनिकेशन डिवाइसेस में कौन-कौन सी कम्युनिकेशन डिवाइस है उसको, उसके बारे में एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है। फिर स्टोर, स्टोरेज डिवाइस, ठीक है, स्टोरेज डिवाइस में आपको लिखना होगा, स्टोरेज डिवाइस में कौन-कौन सी स्टोरेज डिवाइस उसको लिखना होगा। Multimedia डिस्प्ले डिवाइस, सबसे पहले कि डिस्प्ले डिवाइसेस क्या होती है multimedia में, फिर उसमें कौन-कौन से डिस्प्ले डिवाइसेस हैं उसके बारे में लिखना होगा, ठीक है। कनेक्टिंग डिवाइस, multimedia में कनेक्टिंग डिवाइस क्या होती है, कौन-कौन सी कनेक्टिंग डिवाइस है उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नियर अबाउट हर बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये इसमें से ये जो क्वेश्चन है ये पूरे लगभग आप कह सकते हैं कि इसमें से लगभग लगभग हर बार क्वेश्चन आता है। तो आप लोग जितने भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ सभी को प्रिपेयर करें, इसमें एक भी क्वेश्चन आप छोड़े ना तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि इसी में से क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे जितना मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें शॉर्ट नोट भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। शॉर्ट नोट में जैसे बीसीआर के बारे में, ठीक है, बारकोड रीडर, स्कैनर, स्कैनर के बारे में, magnetic ink character reader, plotter, modem, joystick, इसके बारे में शॉर्ट नोट आपको पूछ लिया जाता है। तो आप लोग इसको भी प्रिपेयर करें, ये भी आपको बताया गया है, ठीक है। अब दूसरे चैप्टर से यानी कि architecture and issue for distributed multimedia system, ठीक है, यानी कि सेकेंड चैप्टर से। अब देखिए सेकेंड चैप्टर से क्वेश्चन क्या आता है कि आता है कि multimedia के संबंध में synchronization, orchestration, quality of service architecture की व्याख्या करिए। देखिए इसमें यह भी पूछा जाता है कि multimedia सिस्टम आर्किटेक्चर को आपसे आप क्या समझते हैं, यानी कि multimedia, multimedia system architecture से आप क्या समझते हैं, इसके संबंध में सिंक्रोनाइजेशन, इसको मैंने बताया है, orchestration, quality of service structure की व्याख्या कीजिए। तो ये क्वेश्चन लगभग लगभग कई बार पूछा गया है, तो इसलिए भी ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है इसमें कि डिस्ट्रीब्यूटेड multimedia से आप क्या समझते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड multimedia से आप क्या समझते हैं, इसके एप्लीकेशन की व्याख्या कीजिए, यानी कि इसके एप्लीकेशन क्या-क्या हैं इसके बारे में पूछा जा सकता है। और इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा synchronization, orchestration, quality of service सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। तो कृपया आप लोग इसको ज़्यादातर इसको हाईलाइट करें, इसको ज़्यादातर आप लोग पूरा पढ़ें, साथ ही साथ इसको भी तैयार करें, ठीक है। अभी आप लोग पास टाइम भी है तो आप लोग चाहेंगे तो अभी ज़्यादा नहीं है, एक दिन में अगर दो भी क्वेश्चन तैयार करेंगे तो आप दस दस दिन में पूरा कोर्स, आपका पूरा सिलेबस आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। अब हम आते हैं यूनिट थर्ड में आते हैं। यूनिट थर्ड क्या है? Compress and decompress file format, ठीक है। इसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में कि कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन क्या है, इसकी आवश्यकता क्या है, यानी कि कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन से आप क्या समझते हैं, इसकी नीड्स क्या होती है, इसका, इसकी जरूरत क्यों होती है। साथ ही साथ लिखा है कि विभिन्न प्रकार के कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन तकनीक का वर्णन कीजिए, यानी कि कंप्रेशन में और डीकम्प्रेशन में कौन-कौन सी तकनीक होती है इसके बारे में बताया गया। अगर इसमें कोई आपको डाउट्स होगा तो आप हमसे पूछ सकते हैं। कंप्रेशन और डीकम्प्रेशन तकनीक में आप मुझे पर्सनल कॉल या मैसेज कर सकते हैं कि, कि अगर कोई डाउट होगा इन सारे क्वेश्चन में कि हाँ सर ये आप मुझे प्रॉब्लम हो रही है इसमें, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन इसमें है कि विभिन्न फाइल फॉर्मेट की व्याख्या करिए, यानी कि फाइल फॉर्मेट क्या होता है, इसमें कौन-कौन से फाइल फॉर्मेट होते हैं इनके बारे में भी हम, हमने आपको बताया है। अगर आपको कोई डाउट्स होगा तो आप पूछ लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है कि जेपेग डीसीटी इनकोडिंग की व्याख्या कीजिए और क्वांटाइजेशन को समझाइए। इसको हमने आपको नोट्स भी प्रोवाइड किया, इसको वीडियो भी बताया हुआ है। अगर आपको कोई डाउट्स हो वीडियो देखें, अगर फिर भी कोई डाउट्स क्लियर ना हो तो हम, हमें पर्सनल कॉल या मैसेज करें, ठीक है। और लॉसलेस और लॉसी कंप्रेशन में अंतर स्पष्ट कीजिए। लॉसलेस कंप्रेशन क्या होता है और लॉसी कंप्रेशन क्या होता है, इनमें अंतर स्पष्ट करना है, इसके बारे में पूछा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एमपेग आर्किटेक्चर तथा ऑब्जेक्टिव्स की व्याख्या करिए। हमने इसको भी बताया है कि एमपेग क्या होता है, इसके आर्किटेक्चर के बारे में तथा इसके उद्देश्य यानी कि ऑब्जेक्टिव्स के बारे में भी आपको बताया गया है। इसको भी आप लोग भली बारी अच्छे से समझिए और इसको तैयार करिए क्योंकि एग्जाम के लिए पूछा जाता है। तो अब आते हैं फिर अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चन हमने इसमें छोड़ दिया था, देखिए यूनिट थर्ड में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, एमपेग स्टैंडर्ड की व्याख्या करिए, यानी कि एमपेग में कौन कौन से स्टैंडर्ड हैं, MPEG first, second, third, fourth, seven, twenty one, इतने स्टैंडर्ड है, इसको हमने बताया हुआ, तो इसको आप लोग भी पढ़ लें, ठीक है। जेपेग आर्किटेक्चर तथा ऑब्जेक्टिव्स की व्याख्या कीजिए, यानी कि जेपेग के बारे में हमने बताया था, जेपेग आर्किटेक्चर तथा उसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में भी बताया था। और मैंने आपको बता, मैं आपको बता दूं कि यूनिट थर्ड में जितने भी जितने भी आपके एल्गोरिदम है लॉसलेस में, लॉसलेस में या लॉसी में जो भी एल्गोरिदम आप उसको पढ़ लें, रन लेंथ, ठीक है, रन लेंथ, हफमैन, ठीक है, अगर यूनिट थर्ड में हम देखेंगे, अगर कोई और क्वेश्चन अगर ऐसा कुछ होगा, नि-, आ, मेरे हिसाब से जितने भी क्वेश्चन यूनिट थर्ड में हैं मैंने आपको बता दिया, अगर ऐसे कोई क्वेश्चन होंगे तो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, अब हम आते हैं यूनिट फोर में। ठीक है, यूनिट फोर में आते हैं। यूनिट फोर में जो क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाने वाले हैं, multimedia आथरिंग से आप क्या समझते हैं, इनके विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। यानी कि सबसे पहले आपको लिखना है कि multimedia आथरिंग क्या होती है, उसको पढ़ना है। फिर इनके कौन-कौन से टाइप या कितने प्रकार के होते हैं, वेरियस टाइप्स के बारे में आपको एग्जाम में लिखना होगा अगर आता है तो। दूसरा क्वेश्चन है कि hyper text and hyper media में अंतर स्पष्ट कीजिए। हाइपर टेक्स्ट क्या होता है और हाइपर मीडिया क्या होता है, इसके बारे में हम वीडियो भी बताए हैं और आपको हमने नोट्स भी प्रोवाइड किया है, तो आप इसको समझ के आराम से पढ़ सकते हैं। कोई डाउट्स होगा तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, यूजर इंटरफेस डिजाइन क्या होता है, यूजर इंटरफेस डिजाइन होता क्या है, इसके बारे में बताया गया है। साथ ही साथ इस चैप्टर में इसके साथ या अलग से भी इंफॉर्मेशन एक्सेस या ऑब्जेक्ट डिस्प्ले प्लेबैक इश्यूज को वर्णन कीजिए। यानी देखिए ये question object display and playback issues और इंफॉर्मेशन एक्सेस, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम समझ लीजिए कि हाईलाइटेड क्वेश्चन है, ये हर बार पूछे जाते हैं। तो इसको आप लोग एकदम ज़्यादा से ज़्यादा पूरे केयरफुल होकर आप लोग तैयार करें इसको। ठीक है, साथ ही हाइपर टेक्स्ट और हाइपर मीडिया इस चैप्टर में हाईलाइटेड क्वेश्चन है। ठीक है, अब हम आते हैं यूनिट फाइव में multimedia टूल्स, यानी कि multimedia टूल्स के बारे में। अब multimedia टूल्स में multimedia टूल्स होते क्या हैं, इसमें कौन-कौन से टूल्स हैं, इनके बारे में एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जाता है। ठीक है, अब इसमें दूसरा क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि फ्लैश क्या है, यानी कि फ्लैश क्या एक सॉफ्टवेयर है। अब फ्लैश क्या होता है, फ्लैश द्वारा एलिमेंट को, यानी कि फ्लैश द्वारा एलिमेंट को प्रोड्यूस, किसी भी फ्लैश द्वारा किसी भी एलिमेंट को प्रोड्यूस करने, मॉडिफाई करने में line tool, fill attribute, shape, text tool, pen tool, arrow tool, lasso tool का वर्णन कीजिए। हमने देखिए फ्लैश सॉफ्टवेयर में जितने भी टूल्स यूज होते हैं नियर अबाउट, हमने सा-, सारे के फंक्शनलिटीज़ के बारे में बता दिया है कि इस टूल्स का काम क्या होता है। ठीक है, तो इस टूल्स के बारे में आप नोट्स में प्रोवाइड कर दिया है, आप उसको देख के समझ के आप लोग उसको लर्न कर सकते हैं। ठीक है, मेरे हिसाब से इस चैप्टर से इतने ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें जितने भी टूल्स हैं टूल्स के बारे में पूछा जाएगा। इसमें pen tool, shape, fill attribute, line tool, arrow tool, lasso tool, इसके बारे में पूछा जाता है। जितने भी टूल्स हैं उसको आप लोग पढ़ लें।
अब हम आते हैं यूनिट सिक्स एंड लास्ट में, ठीक है। इसमें पूछा जाता है कि Animation क्या होता है। आपको बता दें कम से कम इस चैप्टर से आपको 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, 10 नंबर का क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से। Animation क्या है, Animation का इतिहास लिखिए। मैंने आपको इसका वीडियो, इसका नोट्स सब प्रोवाइड किया हुआ है। Animation क्या होता है, Animation का हिस्ट्री लिखिए, सारी चीज़ें। और इस चैप्टर के सबसे हाईलाइटेड क्वेश्चन टू डी और थ्री डी Animation की व्याख्या कीजिए। अब देखिए टू डी Animation क्या होता है, थ्री डी के बारे में एकदम डीपली लिखना होगा जितना हमने आपको बताया है, ठीक है। अब Animation के प्रिंसिपल का उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, यानी कि Animation के जो प्रिंसिपल है, यानी कि किस किस प्रिंसिपल को फॉलो करके किसी भी Animation को बनाया जाता है, वो एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन पाँच नंबर में हर बार पूछा जाता है कि Animation के प्रिंसिपल को बताइए, ठीक है। और साथ ही साथ इस चैप्टर से टू डी और थ्री डी Animation में अंतर स्पष्ट कीजिए, ये क्वेश्चन। तो यानी कि यूनिट सिक्स में जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे मैंने लिखे हैं सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन आप लोग तैयार करें, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमने आपको जितना भी क्वेश्चन बताया है आपको समझ आया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी किसी भी क्वेश्चन को समझने में, हमने पूरा पूरा सिलेबस को कवर किया है और जितने भी क्वेश्चन हमने आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट में दिए हैं, यहाँ पे पूरे सिलेबस से है, कहीं बाहर से नहीं है। तो आप लोग कृपया आप लोग जितने भी क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं क्वेश्चन को आप लोग एक बार एकदम तसल्ली से एकदम बैठ के आसानी आराम से उसको देखें, क्वेश्चन को समझें। अगर क्वेश्चन को समझने में या उसको किसी भी टॉपिक में कोई आपको कोई एनी प्रकार की किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है तो आप मुझे पर्सनल कॉल, मैसेज, कमेंट आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये चीज़ें पूरा तैयार करें एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो अगर आपने इतने सारे कंटेंट आपने अपने एग्ज़ाम के लिए तैयार कर लिया, यानी कि ये, ठीक है, और ये ये चीज़, ठीक है, और आपका ये चीज़ अगर आपने तैयार कर लिया तो आपको मेरे हिसाब से एग्ज़ाम में मैं बता रहा हूँ कि नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट इससे बाहर से कुछ नहीं पूछा जाएगा। जितने भी मैंने क्वेश्चन दिए नाइन्टी परसेंट ये इसमें से मिलेगा आपको एग्ज़ाम में। ये आप लोग नोटिस कर लीजिएगा, चाहे लिख के रख लीजिएगा, हाँ जितना मैंने क्वेश्चन प्रोवाइड किया था उतना ही क्वेश्चन इसके अंदर से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर दस परसेंट पूछा भी जाएगा अगर कहीं बाहर से तो हो सकता पूछा जाए, लेकिन नाइन्टी परसेंट इसी के अंदर पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग, हमें उम्मीद है, आशा है कि आप लोग तैयार करेंगे, आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं और अच्छे से अपनी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ठीक है। Thank you for watching.